ये क्या किया माजी? दो कब तक नहीं संभाले गए आपसे? करदिया ने नुक्सान? मैं तो तंग आ गई हूँ आपसे. सावित्री देवी को आज फिर अपनी बहु कविता से डाण सुननी पड़ी. ये पहली बार नहीं था जब उनके साथ ऐसा हो रहा था. आए दिन उन्हें अपनी बहु के ताने सुनने पड़ते थे. पती के गुजरने के बाद सावित्री देवी ने बड़ी ही कटनाई से अपने बेटे रवी का पालन पोशन किया था. खुद हमेशा गरीबी में रही थी. मगर रवी को किसी भी चीज़ की कमी नहीं होने दी थी. उसका दाखिला शेहर के सबसे अच्छे स्कूल में करवाया था. स्कूल के बाद रवी को कॉलेज भेजना उनके बस के बाहर की बात थी. मगर फिर भी उन्होंने रवी का दाखिला कॉलेज में करवाया था. उसकी फीज भरने के चकर में दिन रात काम करते करते वो समय से पहले ही बूड़ी हो चली थी. उस दिन जब रवी का कॉलेज खत्म हुआ तब की बात है. मा, आज मेरा कॉलेज खत्म हुआ और मुझे शहर की एक बड़ी कंपनी में बढ़िया नौकरी भी मिल गई है. मुझे आशिरवाद दो मा. जुक जुक जीओ मेरे बेटे, भगवान मेरे बच्चे को दुनिया की सारी खुश्या दे. एक बात और कहनी थी मा. बोलो बिटी. कल से तुम्हारा काम करना बन. कल से मेरी मा घर में आराम करेगी. तेरा ये बेटा अब खुद कमा कर लाएगा. और अपनी मा को वो सारी खुश्या देगा, जो वक्त ने तुम से चीन ली थी मा. और ये देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ? रवी जेप से एक पैकेट निकाल कर अपनी मा को देता है. सावित्री उसे खोल कर देखती है. उस पैकेट में उसके कंगन होते हैं जो दो साल पहले रवी के एक्जाम फीस भरने के लिए उन्होंने गिर्वी रखे थे. सावित्री देवी की आँखों में आसु आ गए. लेकिन ये तु कैसे लाया बेटे? सावित्री देवी खोशी से रवी का माथा चूम लेती हैं. उस दिन से सावित्री का जीवन सुक से व्यतीत होने लगता है, लेकिन ये खोशी बस थोड़े दिनों की महमान थी. सावित्री देवी रवी की शादी करवाना चाहती थी इसके लिए उन्होंने अपनी पसंद की एक लड़की भी देख रखी थी एक दिन सुबह रवी नाश्टा कर रहा था तब पिटा, बहुत दिनों से तुझसे एक बात कहना चाह रही थी बोलो मा बस यही कि अब घर में एक बहु आ जाए तो मेरी ये इच्छा भी पूरी हो जाए मैंने तेरे लिए एक लड़की भी देख रखी है लड़की तो मैंने भी देख रखी है बस तुम्हें पसंद आ जाए मा सच, दिखा तो ज़रा कैसी है लड़की रवी अपने फोन में लड़की की तस्वीर दिखाता है लड़की सावित्री को अतनी पसंद नहीं आती है मगर बेटे की खुशी के लिए वो हां कर देती है वो लड़की कविता ही थी वो रवी के ओफिस में इकाम करती थी फिर रवी की शादी हो जाती है और कविता बहु बन कर उनके घर आ जाती है पहले कुछ दिनों तक तो सब ठीक रहता है फिर धीरे धीरे कविता अपना असली रंग दिखाना शुरू करती है मुझसे नहीं होगा ये सब कुछ पहले ओफिस से आओ फिर तीन जनों का खाना बनाओ यही सब करना था तो एक नौक रानी ले आते मेरी क्या जरूरती उपर से तुम्हारी मा का ध्यान भी मुझे ही रखना पड़ता है तुम्हें पता भी है कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ती है तुम्हारी गवार मा की वज़े से मुझे अपने दोस्तों के सामने खबरदार जो मेरी मा के बारे में उल्टा सीधा कहा तो मुझे से बुरा कोई नहीं होगा तो रहो अपनी मा के पल्लू से बंद कर मुझे से नहीं होगा इतना सारा काम तब ही वहाँ सावित्री देवी भी आ जाती है कविता की आखरी बात भी उनके कानों में पढ़ जाती है अरे बहू इसमें इतना गुस्सा होने वाली क्या बात है अगर काम ज्यादा है तो मुझसे कहा गर मैं तो वैसे भी दिन भर खाली बैठी रहती हूँ मा मगर सावित्री ने रवी को चुप करा दिया उस दिन से कविता घर का सारा काम सावित्री देवी से करवाने लगी मदद का तो बहाना था कविता जाड़ू, पोचा, बरतन और कपड़े भी सावित्री से धुलबाती थी घर की शांती भंग ना हो इसलिए सावित्री भी सारा काम चुप चाप कर दिया करती थी लेकिन बूरी और कमजोर होने के कारण उससे अक्सर गलती हो जाये करती थी और कविता को बखेडा खड़ा करने का मौका मिल जाता और वो पहले सावित्री को जीवर कोस्ती फिर रवी से जाकर उसकी चुगली भी करती थी इच भी सावित्री के हाथों कब तूट जाने की बज़ए से कविता उसे ताने दे रही थी रवी बेटा, बड़े दिनों की इच्छा है कि बद्रीनात के दर्शन कराओ जाने, कौन जाने कितनी जिन्दगी बच्ची है, मेरी यात्रा का इंतसाम करते बेटा रवी अभी कुछ कह पाता, उससे पहले ही वहां कविता आ जाती है कोई जरुवत नहीं सिजूल खर्ची की, अभी वैसे भी तंगी चल रही है, कुछ दिनों बाद जब पैसे आ जाएंगे तब देखा जाएगा रवी भी कुछ न बोल पाया, सावित्री देवी वहां से उदास होकर चली गई, उसी राद देखो, तुम्हारी मा की ख्वाइशे दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, आज बद्रीनात की यात्रा के लिए बोल रही थी, कल कहेंगी कि चारुधाम की यात्रा करनी है मेरी मानू तेली शहर के व्रिधाश्रम में भीश दो वहां ये अपने जैसे लोगों के बीच रहेंगी, और व्रिधाश्रम वाले भी साल में एक बार तेर्थ यात्रा के लिए ले ही जाते हैं रवी फिर रोज रोज के इन घर के कलहों से उपतास अगया था, उसे भी कविता की बात अच्छी रगी इसके कुछ दिनों बाद ही दोनों सावित्री देवी को व्रिधाश्रम छोड़ने पहुचे अभी वो गाड़ी से उत रही थे कि आश्रम का गार्ड सावित्री को देखकर अपनी कुर्सी से उत खड़ा हुआ अरे सावित्री जी आप, जरूर किसी से मिलने आई होंगी, मुझे पहचाना, मैं रगुभीर, इससे पहले अनाथ हाले में था गार्ड, है सावित्री देवी पहले ही दुखी थी, वो अपने दिमार पर ज़्यादा जोड़ न दे पाई, बस गार्ड की नमस्ते का जवाब दे कर आगे बढ़ गए मा का अश्रम में दाखला कराने के बाद जब रवी बाहर निकल रहा था, तब उसे फिर वही गार्ड मिला क्या आप सावित्री देवी को जानते हैं, जी बहुत अच्छी तरहा से, आज से तीस साल पहले मेरी नई नई नौकरी लगी थी, शहर के अनात आश्रम में, सावित्री देवी वहां अक्सर कुछ न कुछ पैसे देने आया करती थी, एक बार उस आश्रम में किसी ने ऐसे ब भायानक बिमारी थी, सबने सोचा कि अब वो नहीं बचेगा, तब सावित्री देवी ने अपनी सारी ताकत लगाकर उस बच्चे का इलाज करवाया था, और उसे मौत के मुझ से बाहर निकाला था, फिर उन्होंने उस बच्चे को गोद ले लिया था, क्योंकि उनकी अपन कोई संतान नहीं थी, और बेचागी के पती का भी देहान थो गया था, रवी और कविता दोनों उसकी बातों को गौर से सुन रहे थे, रवी को लगा जैसे आज चो उसमें पाप किया है, अपनी सगी मा से बढ़कर प्यार देने वाली स्क्री के साथ, उसकी वच्चे से वो खुद की नजरों में ही कर गया है, वो अब किसी से नजरे मिलाने की काबिल नहीं रहा, वो वापस आज श्रम में जाने लगा, कहा जा रहे हो, अपनी मा को लेने, मगर, बस, बहुत हो गया तुम्हारा ड्रामा, अब मेरी मा मुझे छोड़ कर कहीं नहीं जाएगी, और बड़ी गलती हो गई, अब मैं मा को जरा भी तकलीफ नहीं दूगी, इसके बाद दोनों सावित्री देवी को लेकर वापस घर आ जाते हैं, और सावित्री के जीवन में खुशियां फिर से लोट आती हैं,